पुजा करने हैं जरा पाथ में कवास करने हैं कौन सेड गरदारी साब जी सेड जी घर में नहीं है सेड जी अपने पोते को बिजनिस की पूरी ट्रेनिंग दे रहे हैं तुम ऐसी बाते करती हो जैसे मारे घर में बुद पैदा हुगा ऐसी बाते नहीं सुन सकता तो बिजनिस कैसे करेगा ये में नहीं जानती शोचती हूँ राकेश की शादी कर दूँ शायद वो बहु तुमने ठीक कहा है तुम इसकी भावी नहीं मा हो बजपन से तुमने उसे पाला है तुमने ठीक सोचा है लकर उसे एक बात कह देना कि वो ज़्यादा सोचा न करे डैडी ये आपके लिए नहीं पहले दवा उसके पाल दूद और फिर दलिया हाहह! रकेष, यenda केश जैत हरा डैडी को हाहहु रकेष ह 540 मार्स इमाटिए! वाट बाट गौपाल? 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 वाट बाट गौपाल? मैं भी फस्ताया हूं मुझे भी पान सा चालीस नमर मेले हम दोनो फिर बराबर है या या यू यू सबस्टाइब? वेल दन गौपाल कौपाल अब तुम क्या करना चाहते हो? मैं वीजे इंजिनिंग इस्टूट में एड्मिशन लेना चाहता हूं इंजिनियर बनो गए और तुम? मेरा खेले मैं बीसी करूँगा सर तुम दोनों से बहुत खुश हूं और ज्यादा खुशी की बात यह है कि हमारे कॉलीज की चार दिवारी में अमीर और गरीब में कोई फर्क नहीं है राकेश जो हमारे देश के एक बहुत बड़े इंडिस्ट्रिस का लड़का है, फर्स्ट आया है और गोपाल जिसके पिताजी पोस्ट आफिस में कलर्क है वो भी फस्ट आया इन दोनों का फस्ट आना इस बात का सबूत है के कॉलेज की चार दिवारी में अमीर और गरीब दोनों को बराबर का मौका मिलता है बड़ सर्व जिन्दगी कॉलेज की चार दिवारी के बाहर शुरू होती है सर राकेश फस्ट आया है नाम ही आता तो क्या फरक पड़ता इसलिए के कॉलेज से बाहर निकलते ही यह अपने बाप की करोड़ों की इनस्टिस का मालिक होगा